नमस्कार साथियों, मैं आर के मिश्रा Engineers Adda पे स्वागत करता हूं। 10 मिनट का रैपिड रिवीजन होगा कॉलम और स्ट्रट। देखिए, अगर कॉलम की बात करें तो ये ऑलवेज वर्टिकल मेंबर होता है, subjected to axial compressive load. यहाँ पे स्ट्रट हमारा किसी भी पोजीशन में हो सकता है, एक्सियल कंप्रेसिव लोड आता है बट इसके पोजीशंस हमारे कुछ भी हो सकते हैं। कॉलम ऑलवेज वर्टिकल होता है। स्ट्रट की बात अगर करोगे तो ऐसे ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, वर्टिकल भी हो सकता है, किसी भी पोजीशन में हो सकता है। लॉन्ग कॉलम की बात करें तो ज्यादातर से यूलर्स का फार्मूला होता है इस कॉलम की स्ट्रेंथ को कैलकुलेट करने के लिए अलग-अलग केस में कि इसका स्ट्रेंथ कितना होगा। Strength not, this is not the load applied, ये हमारा फार्मूले से हम कॉलम की स्ट्रेंथ बताते हैं, जिसमें pi square E I by L effective का स्क्वायर। तो देखो यहाँ पे एक फार्मूले को मॉडिफाइड कर दिया जाता है, तो ये वाला फार्मूला अक्सर करके पूछा जाता है, pi square E, pi square E by S square. S को हम बोलते हैं स्लेंडरनेस रेशियो, जो कि इफेक्टिव लेंथ का रेडियस ऑफ गायरेशंस के साथ रेशियो होता है। अगर हमारा स्लेंडरनेस और इस वीडियोस के माध्यम से आपके एग्जामिनेशंस का एक नंबर फिक्स करने की मेरी गारंटी है, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और इंफॉर्मेशन अच्छा लगा तो लाइक भी करिएगा। प्रयास हमारा रहता है कि आपको कम से कम समय में मैक्सिमम इंफॉर्मेशन इंजीनियर्स दिया जाए। तो दोस्तों यहाँ पे स्लेंडरनेस रेशियो की वैल्यू 80 से कम है शॉर्ट कॉलम, 80 और 120 के बीच में मीडियम कॉलम, और 120 से ज्यादा है तो लॉन्ग कॉलम होगा। तो जो हमारा यूलर्स फार्मूला होता है फेल होत-, होता है बेसिकली बकलिंग में। बकलिंग के लिए यूलर्स फार्मूले को यूज करते हैं। और लॉन्ग कॉलम में जो फेल्योर होता है बकलिंग की वजह से, शॉर्ट कॉलम में क्रशिंग की वजह से, मीडियम कॉलम में हमारा बकलिंग और क्रशिंग दोनों होता है। देखिए इसमें अक्सर करके एंड कंडीशन में पूछा जाता है क्वेश्चंस, हर कंडीशंस के स्ट्रेंथ, जैसे दोनों साइड में फिक्स होता है तो इफेक्टिव लेंथ हमारा एल बाई टू होता है। और इसमें अगर स्ट्रेंथ, कॉलम का स्ट्रेंथ की बात किया जाए बोथ एंड फिक्स का, तो यहाँ पे बोथ एंड फिक्स में क्या हो जाता है, जब इफेक्टिव लेंथ की वैल्यू एल बाई टू रखोगे तो हमारा ये आ जाता है, एक साइड फिक्स और दूसरा साइड हमारा हिंज रहे तो इफेक्टिव लेंथ की वैल्यू एल बाई रूट टू हो जाता है। फिर इसके जब हम इफेक्टिव लेंथ की वैल्यू इसमें पुट करते हैं तो इतना आ जाता है। फिर उसके बाद हमारा देखो इधर से इधर चलोगे तो कॉलम का स्ट्रेंथ धीरे धीरे डिक्रीज होता जाएगा। तो यहाँ पे दोनों साइड में हिंज कर देंगे तो इफेक्टिव लेंथ की वैल्यू एल हो जाएगा, तो फिर pi square E I by L square हो जाएगा। एक साइड फिक्स हो दूसरे साइड में फ्री हो तो इफेक्टिव लेंथ टू एल हो जाता है, तो फिर कॉलम का strength pi square E I by four L square हो जाएगा। एग्जामिनेशन में अक्सर करके डिफरेंट कॉलम का स्ट्रेंथ या एंड कंडीशन या आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर या इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछता है। जैसे पहले कॉलम का स्ट्रेंथ सबसे हाईएस्ट होता है, लास्ट कॉलम का स्ट्रेंथ सबसे कम होता है। तो कभी-कभी एग्जामिनेशन में क्या कर देता है दोस्तों कि ये बोल देता है कि नहीं भाई आप ये बताइए पहले, और जैसे कि हमारा एक क्वेश्चन पूछ दे, लेट्स सी कि अगर कॉलम का स्ट्रेंथ बोथ हैंड फिक्स का आपका फ्री एंड फिक्स के साथ रेशियो क्या होगा, तो ये क्वेश्चंस। तो भाई अब इसका और इसका हम डिवीजन कर देंगे तो सिक्सटीन इज टू वन आ जाएगा। इसमें एग्जामिनेशन में किसी का भी पूछ सकता है। अब इसमें क्या करेगा, इसका स्ट्रेंथ दे देगा, इसका पूछ लेगा, तो न्यूमेरिकल्स भी एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं। अब दूस-, ये हमारा तीसरे का चौथे से पूछ ले, तो अगर हमारा हिंज रहे, बोथ हैंड हिंज रहे और फिर उसके बाद बोथ हैंड हमारा हिंज रहे, तो दोस्तों बोथ हैंड हिंज का अगर फ्री और फिक्स के साथ, तो यहां पे मेरे प्यारे बच्चे, तो यहां पे जब रेशियो लोगे तो वन इज टू कितना आ जाएगा जरा बताइएगा, फोर इज टू वन हो जाएगा, मतलब फोर इज टू वन हो जाएगा। समझ रहे हो कि नहीं मैं आप लोगों से बताना चाहता हूं। और क्वेश्चंस में अक्सर करके ये रेशियो बेस्ड क्वेश्चंस या फिर दोनों में से कोई एक दे देगा, तीसरा पूछ लेगा, दूसरा पूछ लेगा। अब एक होता है बेटा कि यहां से ये वाला डिक्रीजिंग सीक्वेंस है, ऑब्वियस बात है यार। रैंकाइन फार्मूला हमारा मीडियम कॉलम के लिए ज्यादातर से यूज होता है। Rankine one by P R is equal to one by crushing load plus one by buckling load. और क्रशिंग लोड जो होता है दोस्तों सिग्मा वाईसी इंटू एसी होता है, याद। सिग्मा वाईसी क्या है दोस्तों, yield strength under compression. AC क्या है, कॉलम की क्रशिंग एरिया है। तो ये टॉपिक इतना आसान है कि मुझे लगता है कि थोड़ा सा भी आपने प्रयास किया और पूरे वीडियो को देखा तो मुझे लग रहा है कि फायर कर दोगे यार। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के तीन चार चैप्टर्स ऐसे हैं ना जो मैकेनिकल सिविल में मतलब बहुत स्कोरिंग है यार। तो ये क्वेश्चंस अक्सर के अक्सर करके पूछा जाता है। ये एंड इसको मतलब इफेक्टिव लेंथ बोलते हैं दोस्तों कभी-कभी, ठीक है। तो गाइस वीडियो कैसा लगा आप लोग बताइएगा। और मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप SSC JE जैसे एग्जामिनेशंस में अपीयर हो रहे हैं तो आपके कंसेप्ट में क्लियर, कंसेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है दोस्तों। और कंसेप्ट क्लियर करने के लिए मैं डेली आप लोगों के लिए सेवन पीएम पे कहीं ना कहीं कंसेप्ट का सीरीज सोम का चला ही रहा हूं, आप उसको अटेंड करिए। और जो लोग प्री निकाल चुके हैं आपको सिक्स थर्टी पीएम पे SSC JE के लिए मेंस का आपको मैकेनिकल के लिए क्लास दे रहा हूं, आप इसको अटेंड करिए। दूसरा दोस्तों, वीडियो लाइक करके स्किप कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों देश के सबसे अफोर्डेबल एजुकेशन सिस्टम के साथ अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो SSC JE 2023 का सिविल और मैकेनिकल का foundation batch first time in the India ऐसा हो रहा है कि 600 आवर्स की लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, जहां पे आप मेरे से डायरेक्ट जुड़ सकते हैं। इससे बियॉन्ड द लेवल आपको कंसेप्ट पढ़ना है तो जाइए वीडियो के नीचे फर्स्ट कमेंट पे आपका लिंक है, ज्वाइन करिए। किसी भी बैचेस को अपनी ब्रांच सेलेक्ट करिए और ज्वाइन करने के लिए आपको यहाँ पे कोड ऑलवेज याद रखिएगा ज्वाइन करते समय बहुत मजा आएगा यार, बहुत मजा आएगा। सब कुछ है यार, tech, non tech, live classes, recorded video, सब कुछ है। और यहाँ पे व्यू ऑफर में जा करके ऑलवेज जो रिकमेंड करना है मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। यहाँ पे कोड पूछेगा, देखो अड्डा में ऐसे बहुत सारे कोड हैं, लेकिन देखो सभी कोड से बराबर डिस्काउंट मिलेगा या इससे कमी मिलेगा। तो यहाँ पे कोशिश करना ज्वाइन करते समय, अप्लाई करते समय वाई टू जीरो वन कोड लगा लेना दोस्तों। वाई टू जीरो वन से आपको देखो, और मैं वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से अगर आप ज्वाइन करते हो, यहां पे अगर आप वाई टू जीरो वन कोड से ज्वाइन करते हो तो आपको मेरे लिंक वीडियो के नीचे तो 78% का, तो ये 2800 का पड़ेगा। अगर आपका एग्जाम टारगेट है कि आरआरबी, एसएससी, तमाम तरह के एग्जामिनेशंस, तो प्लीज अपने ब्रांच का महापैक ले सकते हैं, सिविल मैकेनिकल का महापैक ले सकते हैं, बस इतना ही है। महापैक अड़तीस रुपए की या सत्ताईस रुपए, सारे एग्जामिनेशंस की लाइव क्लासेस, टेस्ट सीरीज, वीडियो और पुराने कंटेंट भी आपको मिल जाएगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग बताइएगा यार, ठीक है। तो ऐसे इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए देखिए, एक तो होता है कि इंफॉर्मेशन, एक होता है कि हम बच्चों को बताते हैं कि यार आइए अफोर्डेबल एजुकेशन के साथ जुड़िए और अपने सिलेक्शंस को सिक्योर करिए, 2023 आपका होना चाहिए, बस इतना ही बात है। तो कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन देने के लिए मैं हमेशा जाना जाता हूं। तो गाइस बने रहिए, मजा आएगा यार।